नमस्कार दोस्तों, बर्वड अकेडमी में आपका हार्तिक स्वागत अभिनन्दन है, मैं स्यामदाल बर्वड आपका हार्तिक अभिनन्दन करता हूं देखी मित्रों अपने यूट्यूब चैनल पर हिंदी साहित्य का इतियास काविशास्त्र एवं हिंदी व्यक्रण इंग्लीज आदी विशे की कक्षाएं सुचर रूप से चालू है आप सभी बरवड अकैडमी पर आएं और पढ़ें सार गरबित और तत्यसहित नौट्स के रूप में कक्षाएं चालू है निसुलक कक्षाएं और निसुलक अध्यन करने के लिए बरवड अकैडमी को एक बाद जरूर विजिट करें आज मैं राजस्थान में जो चितर सहली है चितर सहली से समन्दित कुछ तथ्या आपके सामने लेकर आया हूँ जैसे विकानेर चितर सहली है विकानेर चितर सहली में पीला रंग है वो है पीला रंग है विकानेर चितर सहली में पीले रंग की परधानता है उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो जोदपुर चितरशेली है जोदपुर चितरशेली में भी पीला रंग है अब देखिए दोनों में पीला रंग क्यों है इसके पीछे मैत्म कारण यह है कि जोदपुर की इस्तापना करने वाले राव जोदा थे उसे पहले मंडोर था राव जोदा आये और जोदपुर नगर बसाया और राव जोदा के पुतर राव बिका ने बिकानेर नगर की इस्तापना की जोत्पुर्वेमी चितरसहली का रंग पीला है और विकानेर की चितरसहली का रंग पीला है यह हमेशा ध्यान डगना कई बार प्रिक्षा में इस तरीके के स्वाल पूछे जाते हैं मिलान वाले आगे बात करूँ आमेर चितर्शैली आमेर चितर्शैली में प्राकर्तिक रंगों का परियोग हुआ है बहुत इंपोर्टेंट है प्रिक्षा में स्वाल पूछे जाते हैं प्राकर्तिक रंगों का परियोग किस चितर्शैली में हुआ है तो उसमें आमेर होगा आमेर, जैपूर, अलवर, धौलपूर ऐसे option होंगे जिसमें आमेर अपना सई उत्र होगा आगे मैं तीसरी चितरशली के बाद में बात करूँ तो वो मेवार चितरशली है मेवार चितरशली में लाल और पिले रंका परियोग हुआ है जियान रगना मेवार चितरशली में लाल और पिले रंका परियोग हुआ है जो बेहदी मैदपुल्ण है और आगे है किशनगड चितरशली जो आपके सामने बनी ठणी का एक छाया चितर है और इनको भारत की मोनालिशा भी कहते हैं नागरिदास चितरे हैं नागरिदास की प्रमदार नागरिदास चितरे थे और इसमें सफेद और गुलाबी रंका परियोग सबसे ज़्यादा हुआ है देखी मित्रों ये स्वाल कई बाप प्रिक्सम आता है भारत की मोनालिशा या राजतन भारत की मोनालिशा तो किसनगड़गी जो बनी ठणी है या इसे पूछ ले किसनगड़गी शैली में किस रंका परियोग हुआ है सफेद और गुलाबी रंग ठीक है ना तो किसी तरीके से स्वाल पूछ सकते हैं अगला चितरे हैं हमारे सामने बूंदी का बूंदी चितर शैली से सामने चितर है जिसमें हरा सोने और चांदी के रंगव का परियोग हुआ है तो यह स्वाल एक बार आया था प्रिक्सा में जैसे में पूछा सोने और चांदी के रंगव का परियोग राजस्तान की किस चितर शैली में मिलता है बहुत ही important स्वाल है ये मुंदी चितर सेली में मिलता है सोने और चांदी के रंगों का परियोग नागोर चितर सेली में बुजेवे रंगों का परियोग हुआ है ये भी स्वाल प्रिक्षा में आ चुका कई बार बुजेवे रंगों का परियोग किस चितर सेली में है नागोर तो ध्यान डखना नागोर में है नागोर की जो चितर सेली है उसमें बुजेवे रंगों का परियोग किया गया है और अजमेर चितर सेली में बैंगनी रंग का परियोग हुआ है अजमेर चितर शैली में बैंगनी रंग का परियोग हुआ है और जैपूर चितर शैली में लाल पीला हरा रंग का परियोग हुआ है तीन रंग इसमें इसफस्ट तोर से लिखे हैं और आपके सामने जैपूर चितर शैली का एक छाया चितर भी है जिसमें लाल पीला और हरा र परवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् एक बार बरवड एकेडमी चैनल को जरूर विजिट करें सस्क्राइब करना न भूलें और पड़े मैं आगे से आगे ऐसे कई वीडियो आपके सामने पेस करूंगा आज इतना ही नमस्कार धन्यवाद